हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप तो फ्रेंट्स आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि यदि आप अपने सीडियों में स्टील रेलिंग लगवा रहे हैं तो उसका क्या कॉस्ट आएगा और यदि आप रेलिंग लगवाते हैं तो उस पक्त आपको क्या साफधानिय रखनी चाहिए तो फ्रेंट्स यह आप चैनल में नए हैं तो लाइक करिए चैनल को और सब्सक्राइब करें चलिए फ्रेंट्स हम वीडियो करते हैं सुरूँ तो फ्रेंट्स पहले आपको यह डिसाइड करना होगा कि क्या एक साइड में रेलिंग लगवाना चाहे हैं या दोनो साइड में लगवाना चाहimme58 क्या होता है तो आप वै. एक ही साइड रेलिंग आगाम कराना चाह रहे हैं तो हमेशा ध्यान रखे कि आपकी रेलिंग राइट हैंड साइड में होनी चाहिए कि आप कभी यह दिसलिप होते हैं तो आप राइट हैंड साइड में जाके उस रेलिंग को पकड़के सेफ बच सकें तो फ्रेंड्स यदि आप swap पे जाते हैं रेलिंग के लिए तो सबसे पहले तू आपसे पूछेगा कि आप 202 ग्रेट का लगवाना चाह रहे हैं या 304 ग्रेट का लगवाना चाह रहे हैं तो friends मेरा suggestion है यदि आपकी रेलिंग घर के बाहर लग रही means जो बारिस का पानी है उसके डाइट संपर्क में आने वाला है और moisture जैसा कुछ effect पढ़ने वाला है तो आप friends फिर 304 का means 304 ग्रेट यूज करिए इसमें nickel content जादा होता है जो कि इसको strong बनाता है और जो जंग है उससे हमें दूर करता है और यदि आपकी रेलिंग घर के अंदर लग रही है आपकी सीड़ी घर के अंदर से है तो आप फिर 202 means 202 ग्रेट का यूज करिए अब friends यदि बात की जाए तो दोनों के cost में भी अंतर है 202 हमें 304 की पिक्छा सस्ता मिलता है तो यदि अब बात करें friends की क्या आने वाली है cost यदि हम अपने घर की सीड़ी में रेलिंग लगवाते है तो इसकी cost क्या आएगा तो friends यदि हम 202 की बात करें तो आपको ये 500 का पढ़ेगा और यदि 304 की बात करें तो ये आपको 600 से 700 पर रणिंग फिट में पढ़ने वाला है friends ये square फिट पे नहीं चलता इसका cost रणिंग फिट पे रहता है और 3 फिट के आस पास इसकी height होती है फिर भी इसका cost रणिंग फिट पे आने वाला है और यदि आपके घर की ये height 10 से 11 फुट के बीच है और आप दोनों तरफ रेलिंग लगवा रहे हैं तो इसका cost आपको friends 20,000 और यदि आप एक side ही लगवा रहे हैं तो on and average 10,000 तक का इसका खर्च आने वाला है friends पर आप कोशिस करिएगा कि आप quality से compromise मत करिए और अच्छी quality का ही steel यूज करिएगा इस समय मार्केट में टाटा एंड जिलंदल का काफी चल रहा है और आप जब steel railing लेने जाएं तो उस पे आप ISI mark जरूर चिक करें क्योंकि ये इसकी strength को सु करता है और उस पे 200,2 and 304 का mark भी means seal भी लगी होती है तो आप उसे भी जरूर ध्यान दीजे क्योंकि आजकल मिलावट का समय है तो आप से पैसे तो पूरे ले लिए जाएंगे और हो सकते हैं आपको सही सामान ना दिया जाए तो इन सब परिसानियों से दूर रहने के लिए थोड़ा सा इलर्ट रहे है तो friends मैं आसा करता हूँ कि आपकी सारी problem अब दूर हो गई होगी आपको cost के वारे में जानकारी हो गई होगी friends से दिया आप channel में नए हैं तो वीडियो को like करिए और channel को subscribe करिए cost related construction related हम ऐसी useful video अपने channel में समय समय पे provide करते रहते हैं friends से दिया आपको अपने balcony में रेलिंग लगाने कोश जाना है तो उसके अब ही वीडियो हमारे channel में available है thank you friends